हालो फ्रेंस वेलकम टू अली एससी और आज देखेंगे 20 मार्ज को फर्स्ट शिप ने आए हुए एससी छसल में कि जीके कोचन और कुछ इंगलीज के कोचन भी मिले हैं तो उसको भी देखेंगे चलिए शुरू करते हैं आज कैसे कोचन आया है यह मेमोरी बेस्ट है कुछ कुछ लर्कों द्वराय मुझे प्राप्थ हुआ है तो चलिए देखते हैं पहला कोचन हूँ एड्मेनेश्टेट दो ओथ हो ऑफिस्टू मेंबर्स ऑफ परल्लेमेंट जो केबिनेट मनिस्टर होते हैं उनको कौन सपत दिलाता है तो प्रेजडेंट होता है और नेस्ट को सब्सक्राइब का है तो यह ऑजि आ hermanभर में अ दो परिश इसथित्त नेश्ट कोजन सब्सक्क्राइब में हिच अाफ गेनिस्टान हो टान्सपोर्ट तो कितना रुंपिया Veget hearing किये गया है तो इसका एंसर हो जाएगा 2.87 million USD और नेक्स्ट को जाज या टेक्स को दोबारा किस ने इंपोज किया तो इसका एंसर हो जाएगा और अरंजेब ने किया था अकबर ने इसको समाप्त कर दिया था लेकिन औरंजेब फिर से चालू कर दिया था जाज या टेक्स को नेक्स्ट कोचन था which of the following is not metal तो जो option था उसमें answer हो जाता और phosphorus phosphorus non metal है यह metal नहीं है और नेक्स्ट कोचन था speed ब्राबर frequency into wavelength इस्टे नुमेरिकल कोचन था उसमें speed दिया हुआ था और frequency दिया हो था उसमें आपको time period लिकान रहा जो time period होता है one by wavelength होता है तो wavelength निकल देगा तो time period भी निकल देगा इस तरह से नुमेरिकल कोचन आ रहा है और नेक्स्ट कोचन virtual assistance in SBI से related था exact question नहीं मिल सका है और नहीं option मिल सका है अगर जानते हैं तो comment box में जाके share कर सकते हैं उस question को ताकि solution प्रवाइड करा सके और next question तो proton है किसके बराबर होता है तो electron के बराबर होता है जो neutral item में होता है number of electron, number of patron के बराबर होता है neutral item में नेक्स्ट कोचन था highest paid actress कौन है तो इसके answer हो जागा इमा स्टोन यह Forbes के द्वारा जारी किया गया है तो इमा स्टोन इसका right answer होता है नेक्स्ट कोचन था rail coach factory जो हाली में अस्थापना की जाने की बात किया गया है तो कहां किया करन का श्थापित होगा तिसका answer होगा लाटूर में जो मराठा वारा रीजन में होता है महरास्ट के यह district है लाटूर यहीं पर रेल कोज फैक्ट्री अस्थापना किया जाने को पास कर दिया गया है भारत सरकार द्वारा नेक्स्ट कोचन था प्लेस अप मैक्सिमाम रेनफोर तो इसका एंसर होगा मांसी राम और नेक्स्ट कोचन था पिक्चर अन वेबसाइज इसका एंसर होजगा इस्टी एमेल जो ऑप्षन था उसमें राइट एंसर हो जाता है एस्टी एमेल कोचन था फर्स्ट ताइम निदियन शोलजर वेख एलावट तु यूजसिप तो इसका आप्सन नहीं मिल सका है और नेक्स्ट कोचन हार एंकिड्नी से था तु इसका भी एक्जेट कोचन नहीं का है अगर जानते हैं आप comment box में उसको share कर सकते हैं और next question which is correct statement था तो पहला statement क्या है मंजीत चीलर प्लेड प्रो कबाड़ी लिग फ्रम तमिलनारु टीम यह गलत statement है नेक्स्ट को जानता है इवा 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 इंदियाज smartest chatbot is of which bank जो इवा है वो किसका chatbot है किस बैंक का तो इसका answer हो जागा HDFC और जिनिंग में आया था order out इंट फादर मेल सं मेल सिस्टर फीमेल ग्रांड मेडर फीमेल तो इसको all one out करना था आइडम्स इंग्लिश में था keep it बे नोडाइस चान वाइथा वे ग्योयल और मैज शक्रोचन आया था एन प्लस एन बाइटो प्लस एन बाइट प्रावर फोटीयत वे इन कम भालु निकालना था और नेक्स्ट कर्षण ट्रिग्रमेट्रिस चाता है साइन फोटी फाइफ प्लस अंडर रूट 3 साइन फोटी फाइफ का वैलू होता है वन बाइट टू तो इसको एडिशन करके रिशनलाइजेशन करतेंगे तो एंसर आ जाएगा और नेक्स्ट कोचन एप्रोक्स वैलू आफ निकालना था तो इ तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं है तो सब्सक्राइब भी कर ले वीडियो दखने के लिए धन्यवाद